एक जंगल में एक तालाब था, उस तालाब में बहुत से जीव रहते थे बही तालाब के पास एक व्रिद बगुला भी रहता था जो की बहुत बूरा होने के कारण मचलियों का शिकार करने में असमर्थ हो गया था और अक्सर उसे भूखा ही रहना पड़ता था एक दिन जब बगुला तालाब के किनारे बैठा था तब उसे एक तरकीब सूझी और बगुले ने जोर-जोर से रोना शुरू कर दिया बगुले को रोता देख एक केकड़ा तालाब से बाहर आया और बगुले से पूछा क्या हो गया है बगले, क्यो रो रहा है बगले तू ए केकड़ा भाई, मैंने एक अकाश्वानी सुनी है कि इस तालाब का पानी जल्दी ही सुख जाएगा और यहां के सभी जीव मढ जाएंगे बस इसी लिए मेरी आखों में आसू है केकड़े ने यह बात तालाब में जाकर सभी को बताई और सभी जीव इकठा होकर मदद लेने बगुला के पास आए और बगुला से बोले हाईला, बगला भाई, क्या आप हमें सुरक्षित इस्तान तक पहुँचा सकते हैं? हाँ दोस्तों, यहाँ थोड़ी दूरी पर ही एक विशार तलाब है मैं तुम सब लोगों को कुछ ही दिनों में वहाँ पहुचा दूँगा सभी जीव मान गए बगुला एक-एक करके मचलियों को ले जाता और उन्हें एक चट्टान पर ले जा करके खा जाता अब बगुला बहुत खुश था क्योंकि उसे बिना किसी महनत के उसका भोजन मिल रहा था यह सब कुछ दिन चलता रहा फिर एक दिन केकड़े की जाने की बारी आई केकड़ा बगुले की पीट पर बैठ गया और बगुला भी उड़ चला कुछ दूरी पर केकड़े ने बगुले से पूछा क्यों बगुले खुश तो है न मशलिया वहाँ तू ले जा रहा है मुझे जहाँ बगुला सोचने लगा कि अब इसे सब सच बता ही देता हूँ क्योंकि इसे भी अब मैं खाने ही वाला हूँ केकड़े ने सोचा यदि यह दुष्ट बगुला जीवित रहा तो उसका और तालाब के सभी जीवों का जीवन संकट में आ जाएगा यह सोचकर केकड़े ने अपने तेज पंजे बगुले की गर्दन में गाड़ दिये यह तुने अच्छा नहीं किया बगुले अब मरेगा बगुला बगुला धर्ती पर जागिरा और मर गया बहुत फड़ फड़ा रहा था जान बचाएगा सब की केकड़े ने यह सारी बात वापस तालाप पर जाकर सभी जीवों को बताई सभी जीवों ने समझदार केकड़े की प्रशंसा की और उसका धन्यवाद किया